Hello guys, welcome to my YouTube channel extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Upstox में Upstox Se Mutual Fund Me Invest Kaise Karenge। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp Channel फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम सिंपल Upstox ओपन करेंगे, देन आपको इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। अकाउंट पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। देन यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ फॉर इन्वेस्टर्स, जिसमें म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स के इसमें ज़्यादा बेटर दिखता है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा म्यूचुअल फंड्स पे। म्यूचुअल फंड्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के आइडियाज़ काफ़ी सारे मिलते हैं। तो व्यू ऑल आइडियाज़ पे मैं क्लिक करता हूँ। Become a crorepati, invest globally, all weather investing, invest in gold, high risk high returns, alternate to bank, save tax, ongoing N N F Os. ठीक है, तो ये आपको इन्वेस्टमेंट के आइडियाज़ मिलते हैं। अब आपको कहाँ पे म्यूचुअल फंड करना है, फॉर एग्जांपल मैं सोच रहा हूँ बिकम अ करोड़पति में, तो सिंपल मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे हम लोग फंड में पैसा ट्रांसफ़र करना, पैसा लगाना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं सोच रहा हूँ H D F C index fund में। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं इसका वन ईयर का रिटर्न देखूँ तो कितना रिटर्न मिला है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, तीन साल का ग्यारह परसेंट का है, पाँच साल का पंद्रह परसेंट का। तो वन ईयर का सिक्स मंथ का रिटर्न कितना है, उन्नीस परसेंट का। तो काफ़ी बेटर रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है। अब मैंने सोचा कि मैं यहाँ पे जो है म्यूचुअल फंड करना चाहता हूँ, तो आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लाइक वन टाइम पे मैंने डाला इंटर अमाउंट। अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे मैं डालना चाहता हूँ एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए भी आप लोग डाल सकते हैं। कंटिन्यू टू पे पे आपको क्लिक करना है। यूपीआई के थ्रू आप लोग पेमेंट कर सकते हैं, या फिर जो आपका बैंक अकाउंट ऐड रहता है आप उसके थ्रू भी ऐड यहाँ पैसा यहाँ पे ऐड फंड में डाल सकते हैं पैसा। ठीक है, ये आपका पहला तरीका हो गया। और अगर आपको म्यूचुअल फंड में एसआईपी करना है तो हर एक इसमें आपको एसआईपी का भी ऑप्शन मिलता है, तो एसआईपी पे आपको क्लिक करना होगा। एंड मंथली एसआईपी आप लोग कितने की बनाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल ये जो H D F C index fund है इसमें तीन सौ रुपये का मिनिमम एसआईपी है, तो मैं तीन सौ रुपये से ही करना चाहता हूँ, तो मैंने डाल दिया। Then first instalment today आता है और यहाँ पे मैं डेट सेलेक्ट कर लूँगा कि मंथ में मेरी किस डेट में एसआईपी कटेगी। ठीक है, तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। देन कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद कंफर्म टू बाय पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं अपना पेमेंट करूँगा। ठीक है, पेमेंट करने के बाद मेरा जो एसआईपी रहेगा वो भी चालू यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते। Upstox फॉर इन्वेस्टर आप लोग कर दीजिएगा तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे प्लान मिलते हैं जिसमें आप लोग म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।